आज की रेसिपी मैं चावल के आटे से बना रही हूँ। बहुत ही कुरकुरा चटपटा टी टाइम स्नैक आप घर पे बना सकते हैं। जो packet wale kurkure बच्चे ले आते हैं बाज़ार से ख़रीद के खाते हैं ना, वैसे ही बना लेंगे आप घर पे। कोई अंतर नहीं होगा, ना तो देखने में ना खाने में। और बनाना बिल्कुल आसान है, बहुत कम सामान में ये बन के तैयार हो जाएगा। घर में रखे सामान से ये kurkure बन के तैयार हो जाएंगे। कलर भी बिल्कुल बाज़ार जैसे जो packet वाला ले आते हैं बच्चे ना, वैसे ही बनेगा। इसे चाय के साथ खाएं या जब कुछ नमकीन खाने की इच्छा हो तब भी बनाकर इसे खा सकते हैं। इस चटपटे kurkure को बनाने के लिए मैं गैस पे एक कढ़ाई रखी हूँ और इसमें एक कप भर के पानी डाल दे रही हूँ और एक चम्मच नमक छोटे चम्मच से है और एक चम्मच भर के तेल। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। पानी में उबाल आने देते हैं, थोड़ा सा नमक को मिला दे रही हूँ। जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा, एक कप भर के इसमें मैं चावल के आटा डाल दी हूँ और गैस बंद करके इसे मिला ले रही हूँ। जिस कप से मैं एक कप पानी डाली हूँ उसी कप से एक कप भर के चावल का आटा डाली हूँ। मेजरिंग पर आप ध्यान देंगे तो आपका आटा परफेक्ट बनेगा, ना गीला होगा ना सूखा। अच्छे तरीके से इसे मिलाऊंगी। अगर आपको चावल का आटा ना मिले तो चावल को आप धोकर एक घंटे के लिए सुखा लें। उसके बाद मिक्सी में पीसकर छान कर चावल का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्म पानी से चावल का आटा लगाने से चाहे इसकी नमकीन बनाओ या चावल का आटे की चकली बनाओ, बिल्कुल कुरकुरा बनता है। बढ़िया से मिला ली हूँ और इसमें मैं दो चम्मच बेसन डालूँगी अच्छे टेस्ट के लिए। नॉर्मल बेसन है जो डेली घर में इस्तेमाल करते हैं। इसे भी मिला ले रही हूँ। अभी काफ़ी गर्म है चावल का आटा और कढ़ाई भी गर्म है। इसे हम कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ना तो और ज़्यादा पक जाएगा, फूल के सेट हो जाएगा। तब इसकी चाहे चकली बनाएं चाहे जो मैं kurkure बना रही हूँ, बहुत ही करारा बनेगा। 10 मिनट के लिए छोड़ दी हूँ। अब 10 मिनट हो गए, इसे नीचे उतार ली हूँ मैं। अब एक दूसरे बर्तन में इसे पलट ले रही हूँ। इसे मसलूँगी थोड़ा, जैसे आटा लगाते हैं ना उसी तरह से इसे हम लगा लेंगे, चिकना हो जाएगा बिल्कुल। अभी काफ़ी गर्म है, 10 मिनट के बाद भी काफ़ी गर्म है। मैं हाथ लगा कर देख रही हूँ, ज़्यादा गर्म होगा तो चम्मच से मसल लेंगे। गर्म है, काफ़ी गर्म है। तो पहले इसे मैं मसल ले रही हूँ। जो बेसन डाली हूँ अच्छे तरीके से इसमें मिक्स हो जाए और चिकना भी हो जाएगा। जो अभी भरभरा लग रहा है ना, एकदम चिकना हो जाएगा। आप जिस कटोरी से एक कटोरी पानी लेंगे तो उसी कटोरी से एक कटोरी भर के चावल का आटा ले लेंगे ना, तो आटा परफेक्ट लगेगा, ना गीला होगा ना तो सूखा। एकदम बढ़िया आटा लग के हमारा तैयार हो गया है, एकदम चिकना भी हो गया है। मैं और पानी नहीं डाली हूँ। तो थोड़ा थोड़ा सा आटा लूँगी, पहले गोल करके, फिर इसको ऐसे हाथ में घुमाएंगे और अंगुलियों की तरफ ले जाऊंगी।
तब ये kurkure टेढ़े मेढ़े बनेंगे। आप packet वाले देखे होंगे, बच्चे खाते हैं, बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा रहता है, एक साइज़ के नहीं रहता, छोटा बड़ा और टेढ़ा मेढ़ा बनाते हैं kurkure. उसी तरीके से मैं बना ले रही हूँ। अंगुलियों की तरफ ले जाएंगे तो टेढ़ा मेढ़ा बन जाएगा, मोटा पतला बन जाता है। ऐसे मार्केट वाला जैसे बनता है उसी तरीके से आप घर पे बना सकते हैं। इसमें चटपटे मसाले डालूंगी ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो सारा मैं बनाकर तैयार कर ली हूँ। ये चिपकता भी नहीं है, चावल का आटा है ना, एक ही बर्तन में रख ली हूँ। इसके लिए चटाकेदार मसाले तैयार करूँगी। आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच भर के मैं चाट मसाला डाली हूँ और मिला ले रही हूँ। बस इन्हीं मसालों से इतना चटपटा एक बन जाएगा, एकदम करारा kurkure बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। ये लाल मिर्च पाउडर जो डाली हूँ, कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे इसमें कलर बहुत अच्छा आएगा। जैसे आप मार्केट से लाते हैं बाज़ार से, वैसे ही कलर आएगा। अब मैं इस नमकीन kurkure को डीप फ्राई कर ले रही हूँ। गैस का फ्लेम मीडियम रखी हूँ, ना तो बहुत हाई फ्लेम करें ना तो लो। अगर लो फ्लेम पर तलेंगे तो बहुत कड़ा हो जाएगा, खाने में अच्छा नहीं लगेगा। हाई कर देंगे तो कलर आ जाएगा, लेकिन खाने में कुरकुरा नहीं लगेगा। एकदम जैसे कुरकुरा लगता है खाने में ये नमकीन, वैसे नहीं लगेगा। मीडियम फ्लेम पर तलेंगे तब बढ़िया होगा। इसे लगातार घुमाते फिराते जाऊंगी ताकि हर तरफ कलर बराबर आए। लाइट ब्राउन कलर आ गया है इसमें, आप देख पा रहे होंगे। अगर एक निकाल कर कुछ सेकंड ठंडा होने देंगे, आप खा के देखेंगे तो बिल्कुल एकदम कुरकुरा लगेगा ये। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। अभी जब इसमें मसाले मिलाऊंगी तभी कलर बढ़िया आएगा। जैसे तल के निकालें तुरंत मसाला थोड़ा सा इसमें मिला दें। इसमें तेल लगा है, अभी सूखा नहीं है, मसाले चिपक जाएंगे, इसीलिए मैं मसाले पहले तैयार करके रखी हूँ। इसलिए आप भी पहले मसाले तैयार करके रख लें। इसकी आवाज़ सुना रही हूँ, आप सुने देखें कितना कुरकुरा लग रहा है ये। ये देखें, तो सेम तरीके से मैं सारा तल लूँगी। पहले इसमें मसाले भी मिला दूँगी। दूसरा डाल दे रही हूँ, मीडियम फ्लेम पर ही डालें। इसे भी लगातार घुमा फिरा कर सेक लूँगी। बहुत अच्छा कलर आता है और बहुत टेस्टी बनता है खाने में। आप packet वाला ले आकर खाएंगे और इसे खाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं कर पाएंगे। थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा इसी तरीके से आप भी बनाएं। इसमें भी कलर आ चुका है, इसे भी निकाल ले रही हूँ। अभी मैं मसाले मिलाकर आपको दिखाऊंगी। बढ़िया करारा हो गया एकदम। ऐसे kurkure आप घर पे बना सकते हैं। एक बार आप बनाकर बच्चों को खिला देंगे या खुद भी खा के देखें, चाय के साथ बहुत अच्छा लगता है। तब आप इतना खुश होंगे, सोचेंगे कि इतना बढ़िया kurkure मैं घर पे बना लेती हूँ, अब कभी भी बाज़ार से नहीं खरीदूँगी। और बच्चे भी बोलेंगे मम्मी घर पे ही बनाओ।
इसे भी निकाल ले रही हूँ। सेम तरीके से आप जितना बनाना हो बना सकते हैं। गर्म पानी से चावल का आटा लगाने से बिल्कुल कुरकुरा हो जाता है, चाहे नमकीन बनाए या चकली। अब मैं मसाले मिला दे रही हूँ। अभी ये गर्म है, इसमें तेल लगा हुआ है तो मसाले चिपक जाएंगे। ठंडा होने के बाद आप मसाले मिलाएंगे तो मसाले नीचे बैठ जाएंगे। अब इसमें ऐसे कलर आ जाएगा जैसे आप पैकेट वाला ले आते हो, बच्चे खाते हैं, वैसे कलर आ जाएगा। पाँच मिनट के बाद और बढ़िया कलर इसमें आ जाएगा। तो मैं और तल ले रही हूँ। सारा तल के मैं तैयार कर ली हूँ। बिल्कुल कुरकुरा है, आप आवाज़ सुन पा रहे होंगे। इसमें भी ऊपर से मसाले मिला दे रही हूँ। जो इसमें मैं काश्मीरी लाल मिर्च डाली हूँ उसी से कलर बढ़िया आता है बाज़ार जैसे। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा तीखा चाहते हो तो इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। मैं लाल मिर्च पाउडर नहीं डाली हूँ क्योंकि हमारे बेटे को तीखा नहीं पसंद है। बढ़िया से मिला ले रही हूँ। अभी इसके बाद आप कलर देखेंगे तो बहुत बढ़िया कलर आ जाएगा। ये देखें बिल्कुल कुरकुरा बन के तैयार हो गया है। इसे आप महीनों रखकर खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। बिल्कुल कुरकुरा बना है। जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखकर इसे महीनों खा सकते हैं। इसे तोड़ के देखेंगे अंदर से एकदम खुला खुला रहता है। ये देखें होल बना रहता है, तभी ये कुरकुरा बनता है। अगर यह वीडियो आपको ज़रा से भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर आप पहली बार आए हों, अभी तक सब्सक्राइब न किए हों तो प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ, ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा।